Yellow sticky trap बनाने की मशीन, यह एक बहुत फायदेमंद बिजनेस है। Yellow sticky trap खेतों में लगाने से किस तरह के इंसेक्ट से अपना खेत पीड़ित है यह समझ में आता है। कीट की जाति, प्रजाति एवं उसके असर के हिसाब से केमिकल पेस्टिसाइड्स उतने ही इलाके में उचित मात्रा में फवारा जा सकता है, जिससे फसल, जमीन और किसान को कम से कम हानि हो। यह स्टिकी ट्रैप PVC मटेरियल का बनाया जाता है। नॉर्मली 270 माइक्रोन थिकनेस का PVC शीट होता है, जिसके ऊपर 30 जीएसएम का कोटिंग होता है। एडहेसिव हार्टमेल्ट टाइप का होने की वजह से बारिश में पिघल के निकल नहीं जाता है। इस वजह से तीन महीने तक इस ट्रैप की लाइफ रहती है। स्टिकी ट्रैप एक दूसरे को नहीं चिपके, इसके के लिए उसके ऊपर सिलिकॉन पेपर लगाया जाता है। यह ट्रैप बनाने के लिए दो मशीन की जरूरत है। पहला मशीन कोटिंग करता है और दूसरा मशीन कोटिंग किते हुए रोल को टुकड़े में काटता है। साथ में उसको लटकाने के लिए होल भी पंच कर देता है। मशीन चलाने के प्रोसेस में सिलिकॉन पेपर के ऊपर हॉट मेल्ट ग्लू कोटिंग होता है, जो बाद में PVC शीट के साथ लगाया जाता है। PVC शीट चार तरीके के यूज होते हैं, पीला, नीला, सफेद और काला। अलग अलग कीट के लिए और अलग अलग तरह के खेतों के लिए यह अलग कलर यूज होते हैं। इस तरीके के मशीन को लगाने के लिए 10 एचपी तीन फेज पावर होना जरूरी है और करीब 1000 स्क्वायर फीट की जगह होनी चाहिए। आठ घंटे में 8000 से 15000 तक इंसेक्ट ट्रैप बनाए जा सकते हैं। इसी वजह से प्रोडक्शन कॉस्ट के ऊपर दिन में तीस हजार रुपये से लेकर पचास हजार रुपये तक का मुनाफा हो सकता है। मशीन लगाने के लिए कुल इन्वेस्टमेंट 20 लाख रुपए से लेकर 25 लाख रुपए तक करनी पड़ती है। केवल भारत देश की कुल कृषि क्षेत्र देखें तो हिसाब से हर साल में 300 करोड़ इंसेक्ट ट्रैप की जरूरत होती है। बहुत बड़ी मात्रा में विदेशी जरूरत भी पूरी हो सकती।